नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का Exam Tricky परिवार में बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं D.Ed Special Education नए एडमिशन्स कब से होंगे, कौन सा कोर्स बेहतर है, आईडीडी का है या एचआई का, वीआई का या एमडी का, ये कोर्स क्या है, इनके बारे में हम डिटेल से जानेंगे। क्या Special Education जो टीचर है, यानी कि जिसने D.Ed Special Education से कर रखा है, क्या वो नॉर्मल टीचर, यानी कि जो नॉर्मल आपके कोर्स होते हैं टीचर बनने के लिए, तो उनके बराबर है या नहीं है, यानी कि नॉर्मल टीचर बन सकता है या नहीं बन सकता है, इतना हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। इससे पहले दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका आज Exam Tricky परिवार दोस्तों बत्तीस के यानी कि बत्तीस हज़ार लोग आज अपने इस परिवार से जुड़ चुके हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, आपने अपने इस Exam Tricky परिवार पर विश्वास जताया और आज अपने इस परिवार को बत्तीस के तक पहुंचाया। सबसे पहले हम बात करेंगे न्यू एडमिशन्स की। भैया न्यू एडमिशन्स जो आपके हैं D.Ed Special Education के, ये आपके लगभग अप्रैल में आने की पूरी संभावनाएं हैं। ठीक है, अप्रैल और ज़्यादा ज़्यादा क्योंकि नया सेशन जो चालू होता है वो जून से जून से जुलाई में चालू होता है, तो आपका अप्रैल में अगर फॉर्म आएंगे तो एक महीने लगभग फॉर्म भरा जाता है और जून से जुलाई में आपका एडमिशन हो जाएगा, ये मान के चलिए। दूसरी चीज़ क्या है दोस्तों, इस बार जो एडमिशन्स होंगे, मैं बताना चाहूँगा, इस बार जो एडमिशन्स होंगे वो AIOAT के थ्रू नहीं होंगे, यानी कि ऑनलाइन जो टेस्ट होता था आपका वो अब टेस्ट नहीं होगा। तो कैसे एडमिशन होंगे? तो इसके लिए आरसीआई ने सर्कुलर भी जारी किया था और ट्वेल्थ की मेरिट के बेस पर आपके एडमिशन्स होंगे इस वर्ष। इतना दोस्तों कंफर्म है, इस बार कोई भी आपका ऑनलाइन टेस्ट नहीं होगा। जितने आपके ज़्यादा ट्वेल्थ में नंबर होंगे उतने आपको कॉलेजेस मिल जाएंगे और लगभग लास्ट तक दोस्तों सभी को कॉलेज कोई ना कोई मिल ही जाता है। तो कोई लोग इसमें बिल्कुल भी ये ना सोचिएगा सर मेरिट कितनी आती है या कुछ भी, आपको अगर कॉलेज चाहिए तो आपको कॉलेज मिल जाएगा बहुत ही आराम से। दूसरी चीज़ ये है, कौन सा कोर्स बेहतर है, क्या आईडीडी का, एचआई का, वीआई का या एमडी का। देखिए मोस्टली जो बच्चे हैं वो आपके ये तीन कोर्स करते हैं, एक आपका आईडीडी का, एक आपका एचआई का, एक आपका वीआई का। आईडीडी का भैया पुराना नाम था आईडी और उससे भी हम पुराने में कहते थे इसको एमआर, यानी कि मेंटल रिटार्डेशन से इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी और इंटेलेक्चुअल एंड डेवलपमेंटल डिसेबिलिटी। इसमें अब क्या किया गया कि एएसडी को भी शामिल कर दिया गया, तो अब इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंटल डिसेबिलिटी इस कोर्स को बोला जाता है, जिसको हम पहले बोलते थे एमआर। कोर्स आपको पता भी है कि कोर्स भी चेंज किया गया था इसके चक्कर में। और आपका एचआई यानी कि हेयरिंग इम्पेयरमेंट और एक आपका वीआई, इसमें हम पढ़ाते हैं आपके भौतिक अक्षम बच्चा हुआ, आपका ऑटिज्म बच्चा हुआ, इन सभी बच्चों को, ठीक है। इसमें हम पढ़ाते हैं आपके श्रवण बाधित बच्चों को, यानी कि हेयरिंग इंपेयरमेंट वाले बच्चों को, जिनको हम पढ़ाते हैं साइन लैंग्वेज से, ठीक है। और इसमें हम पढ़ाते हैं विजुअल इंपेयरमेंट यानी कि दृष्टिबाधित बच्चों को, और दृष्टिबाधित बच्चों के बारे में हम पढ़ते हैं और उनको बाद में पढ़ाते हैं। तो भैया ये जो विजुअल इंपेयरमेंट का आपका कोर्स है, इसमें आपको ब्रेल लिपि सीखनी होती है, ठीक है। अगर आप विजुअल इंपेयरमेंट से कर रहे हैं तो ब्रेल लिपि ये मान के चलिए कि अनिवार्य है, अनिवार्य है। अगर आप कहीं भी पढ़ाने जाओगे तो आपको ब्रेल लिपि से ही दृष्टिबाधित बच्चों को पढ़ाना होगा। हेयरिंग इंपेयरमेंट में क्या होता है, आपको साइन लैंग्वेज सीखनी पड़ती है। अगर आप एचआई से कोर्स कर रहे हैं तो साइन लैंग्वेज मोस्टली अगर आप बच्चों को पढ़ाना चाह रहे हैं, केवल गवर्नमेंट जॉब करके पैसे खाना चाह रहे हैं तो भैया कोई भी कोर्स कर लीजिए, लेकिन आप एक्चुअल में बच्चों को अगर पढ़ाना चाह रहे हैं तो आप वही कोर्स कीजिएगा जिसमें आप अच्छे से बेहतर ढंग से कॉलेज जा सकें और कोई अच्छे कॉलेज में एडमिशन कराइएगा जहां पर आपको ब्रेल लिपि या अगर आप एचआई से कर रहे हैं तो आपको साइन लैंग्वेज सीखने को मिले। और आईडीडी का कोर्स ऐसा होता है जिसमें हम तकनीकियों से, जो शैक्षिक तकनीकियां होती हैं उनसे हम बच्चों को पढ़ाते हैं, ठीक है। तो ये कोर्स अगर सरल कोर्स की बात कर लें तो सबसे सरल आपका आईडीडी का कोर्स होता है। और एचआई और वीआई अगर आप कर रहे हैं तो ये मान के चलिए कि आपको ब्रेल लिपि और आपको, अ, साइन लैंग्वेज जरूर सीखनी पड़ेगी। एमडी का कोर्स बहुत ही कम बच्चे करते हैं और ज़्यादा ये मान के चलिए कि एमडी के कोर्स में ज़्यादा स्कोप देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। इतना आप लोग समझ गए होंगे, बेहतर समझ गए होंगे। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि क्या जो आपके Special Education करने के बाद में, यानी कि D.Ed Special Education के करने के बाद में क्या आप नॉर्मल टीचर बन सकते हैं, तो उस पर हम बात करेंगे। देखिए D.Ed Special Education अगर आपने किया है, अगर आप यूपी से हैं यानी कि उत्तर प्रदेश से हैं, तो भैया बन सकते हैं, ठीक है। कोई भी केंद्र की वैकेंसी आती है, चाहे वो आपके केवीएस की हो, चाहे वो एनवीएस की हो, ठीक है, यहाँ भी आप बन सकते हैं, ठीक है। अगर बात होती है D triple S S B की, यानी कि बात हो रही है दिल्ली की वैकेंसी की, यूटी की वैकेंसी की, तो यहाँ पर भी आप बन सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं भैया राजस्थान की। तो एकमात्र, एकमात्र ऐसा राज्य है ये राजस्थान जहां पर ऑर्डर आया था कोर्ट का कि जो dedspecialeducation से डिप्लोमा किए हैं वो सामान्य शिक्षक नहीं बन सकते हैं। केवल एकमात्र ऐसा राज्य है राजस्थान। बाकी लगभग हर जगह पर जो बड़े-बड़े राज्य मैंने आपको गिना ही दिए, यूपी हुआ, आपका दिल्ली हुआ, केवीएस एनवीएस की वैकेंसीज आती हैं, हरियाणा भी हुआ, ये सभी बात मान रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर ये सभी लोग मान रहे हैं। लेकिन राजस्थान एक ऐसा राज्य है जहां का कोर्ट कहता है कि नहीं भैया, जो सामान्य शिक्षक हैं वो सामान्य बनेंगे, जो विशेष शिक्षक हैं वो विशेष ही बनेंगे, विशेष सामान्य में नहीं जा सकते। ठीक है, समझ गए होंगे सभी लोग, सभी का डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर और भी कोई डाउट है बता दीजिएगा, सारे क्वेश्चंस मैं एक वीडियो में आपको बना करके दे दूंगा, जो भी आपके क्वेश्चंस होंगे। बेहतर कोर्स भी आपको बता दिया, कैसे क्या आपको करना है वो भी बता दिया। एडमिशन जैसे ही आएगा आपको आपके चैनल पर बताया जाएगा, प्रोसेस क्या रहेगी, फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। अगर आप चैनल पर नए हैं, अगर आपको नहीं पता था कि चैनल आपके लिए अच्छा भी है, आप वीडियोस देखिए, पुरानी वीडियोस देखिए, आपको समझ में आता है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में बेल आइकन का ऑप्शन आएगा उसको भी प्रेस कर लीजिएगा। सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहेगी। और बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर से मैं आप सभी का देना चाहता हूं। आज आपने अपने इस परिवार को बत्तीस हज़ार लोगों के साथ जोड़ा और आगे भी दोस्तों ऐसे ही इस परिवार से जुड़े रहिए और सभी मित्रों तक वीडियो को शेयर करते रहिए। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।